Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। तो कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज क्या स्टार्ट करना है पता तो होगा ही, chapter number third inorganic pharmaceuticals, lecture number two, जहां पर आज हम लोग जानेंगे antacid के बारे में। घर घर में इस्तेमाल होने वाली चीज antacid है ना। गैस बन जाना, पेट में जलन होना, एसिड बन जाना, ये सब क्या है? पेट की प्रॉब्लम, उन सबको दूर कौन करता है? एंटा एसिड्स, ठीक है ना। आज से ये जितने भी सॉल्ट यहाँ दिख रहे हैं तुम लोगों के घरों में, जो तुम्हारे दादा दादी हैं या मम्मी पापा हैं, उनके जो आ, गैस की दवाइयाँ होंगी उनमें जाके ये साल्ट को ढूंढना, ये सॉल्ट तुम्हें वहाँ पे पक्के से मिल जाएंगे, खासकर सिरप के रूप में रहते हैं ये, ठीक है ना। तो स्टार्ट करें, मिल गया आइडिया क्या पढ़ रहे हैं हम लोग? antacid, एसिड का अपोज करने वाले, एसिड को उल्टा करने वाले, यानी कि एसिड को खत्म करने वालों को हम लोग क्या कहते हैं? antacid. क्लियर है? ये पांच हमारे कोर्स में है, इन्हीं को हम लोग समझेंगे और जानेंगे। तरीका लास्ट लेक्चर में समझा दिया था मैंने, अब नहीं समझाऊंगा, अब हम सीधा इसको समझते हुए आगे बढ़ते चलेंगे। क्लियर है? स्टार्ट करते हैं। <clears throat> सबसे पहले चलते हैं हम लोग एंटासिड्स क्या होते हैं। Antacid <coughs> sorry, antacids are the medicine, ये वो मेडिसिन है that counter act. Counter act में अगर किसी को दिक्कत हो तो काउंटर एक्ट मतलब जो अपोज कर रही है, रोक रही है, किसको? The acid को, यानी कि न्यूट्रलाइज कर रही है। इन योर स्टमक, तुम्हारे पेट में जो एसिड एक्स्ट्रा निकल आया, भूख बहुत लगी है, खाना खाया नहीं तुमने, तो एसिड निकल निकल के बाहर आ रहा है कि खाना आए तो हम उसे पचाएं, खाना खाओगे नहीं एसिड बाहर निकलेगा, पेट में जलन होने लगती है और हम लोग कहते हैं यार एसिड बन रहा है पेट में, या फिर वो गैस बनाने लगती है, ठीक है ना। तो acid in your stomach to relief, relief करना है इनडाइजेशन। कई बार अपच भी हो जाती है ना, खाना पच नहीं रहा, या हार्ट बर्न, कई बार क्या होता है जलन होने लगती है सीने में, तो उसके लिए टर्म इस्तेमाल होता है हार्ट बर्न। ये यहाँ पे जस्ट जलन होती है तो हम लोग उसको हार्ट, दिल के, दिल का जलना भी कह देते हैं, दिल का जलना, ठीक है। They come as a liquid और च्यूएबल टैबलेट। ये ज्यादातर कैसी आती हैं? लिक्विड के रूप में आएंगी या च्यूएबल टैबलेट, चबा लो, चबाते जाओ और वो सीधा पेट में जाता रहता है। Can be bought from pharmacies and shops without prescription. ये यहां तक है कि अगर तुम डायरेक्ट चले जाओ शॉप पर, बोल दो कि पेट में जलन हो रही है, तो यहाँ पर डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन की भी जरूरत नहीं पड़ती है। तो हम लोग कह सकते हैं ये कहीं ना कहीं हमारे पास ओटीसी है, ओवर द काउंटर ड्रग है, ठीक है ना। ओके, क्लासिफिकेशन की बात करें तो इसको हमने दो टाइप में क्लासिफाई किया है, एक है सिस्टमैटिक और एक है नॉन सिस्टमैटिक। तो देखो सिस्टमैटिक और नॉन सिस्टमैटिक antacid क्या होते हैं, आओ समझते हैं।
सिस्टमेटिक antacid, ये सबसे बड़ी बात वाटर सॉल्युबल है, विच आर एब्जॉर्ब्ड, ये एब्जॉर्ब हो जाते हैं इन द सिस्टमिक सर्कुलेशन, यानी कि हमारे ब्लड में चले जाते हैं एब्जॉर्ब होकर के। ब्लड में जाके क्या करेंगे, काम करते हैं, बट इनका उतना एफिकेसी नहीं रह जाती है, ठीक है। Usually from the gut, gut से ही ये एब्जॉर्ब हो जाएंगे, ब्लड में चले जाएंगे, and may cause metabolic alkalosis, ठीक है ना। अब क्या करते हैं ये मेटाबॉलिक, हमारी मेटाबॉलिज्म में उसमें अल्कलोसिस क्रिएट कर सकते हैं, and are called systemic antacid. क्या कहते हैं इसको हम लोग, सिस्टेमिक antacid. एग्जाम्पल क्या है, sodium bicarbonate, सोडियम सिट्रेट और पोटेशियम सिट्रेट। अब ये नाम थोड़े से तुम लोगों को याद रखने पड़ेंगे। Non systematic antacid which are not absorb from the gut, जो हमारे गट, गट मतलब पेट से एब्जॉर्ब नहीं होंगे, and does not interrupt acid base balance, ये एसिड बेस बैलेंस को डिस्टर्ब नहीं करते हैं, ठीक है ना। यानी कि मेटाबॉलिक अल्कोलिसिस, बात समझ में आ गई क्या है मेटाबॉलिक एसिड। जब एसिड बेस बैलेंस गड़बड़ हो जाएगा तो मेटाबॉलिक अल्कोलिसिस कहलाता है। Are called non systemic antacid. Non systemic antacid are divide into, non systemic को हम लोग फर्दर दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, एक है बफर antacid और एक है नॉन बफर antacid. क्लियर है? बफर antacid क्या काम करते हैं, they limit the rise in pH of gastric content. pH को बढ़ने से क्या करते हैं, रोकते हैं, टू बिलो न्यूट्रलिटी, ठीक है ना। न्यूट्रलिटी से नीचे जाने में क्या करेंगे, उसको रोकेंगे। एल्यूमिनियम, एग्जांपल क्या है, aluminium hydroxide gel, magnesium hydroxide, magnesium trisilicate, ठीक है। ये इसके क्या है एग्जांपल, यानी कि ये क्या करते हैं, पीएच को बढ़ने से रोक देंगे, इसीलिए कहा गया बफर। बफर क्या होता है, जो पीएच है अगर कम ज्यादा हो रहा है तो उसको वहीं का वहीं रोक के रखा, कम होगा तो ज्यादा कर देगा, ज्यादा होगा तो कम कर देगा। तो ये क्या कहलाते हैं, बफर कहलाते हैं। अब बफर antacid जो पेट का पीएच को जहां का वहां वहीं का वहीं रखेगा, उसे बढ़ने नहीं देगा। नॉन बफर दे परमिट, ये अलाउ कर देते हैं the elevation of pH even above neutrality, neutrality के ऊपर चले जाओ। अब यहाँ पे दिक्कत क्या हो जाती है, देखो अगर बहुत ज्यादा हमारा पेट बेसिक हो गया, पेट में एसिड निकला, तुमने सिरप पिया, पेट का सारा एसिड खत्म, लेकिन सिरप ने उसको बेसिक कर दिया पेट को। अब पेट के अंदर अगर चीजें बेसिक हो गया, मतलब पेट का एनवायरनमेंट हमारा बेसिक हो गया, तो वो हमारे लिए क्या होगा, गड़बड़ होगा। तो हमारी बॉडी उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए और एसिड निकालना स्टार्ट कर देती है, वो भी एक दिक्कत वाली बात हो जाती है, ठीक है ना। एग्जाम्पल क्या है इसके, calcium carbonate, calcium phosphate and magnesium oxide, magnesium carbonate, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। ये कोबाल्ट नहीं है, दिस इज कार्बोनेट।
ठीक है, दिस इज कार्बोनेट। एग्जाम्पल जो हमारे कोर्स में है कौन कौन से हैं, aluminium hydroxide gel, magnesium hydroxide mixture, sodium bicarbonate और calcium carbonate. चलें आगे चलते हैं। तो पहला हमारे पास aluminium hydroxide gel. Aluminium hydroxide gel, Gelusil syrup एक आता है, बड़ा कॉमन सा है ना। <coughs> तो जेलुसिल घर में तुम लोगों ने देखा होगा, पिंकिश कलर के रहते हैं। जेल जो आते हैं एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए, उनको आपसे क्या करना, नोटिस करना उनके अंदर कौन कौन से साल्ट गिवन है। तो आप देखते हैं क्या है aluminium hydroxide gel. क्या कह रहा है, it is a non systemic weak antacid. कैसा है ये? नॉन सिस्टेमिक वीक antacid है। Aluminium hydroxide gel is an aqueous suspension. ये एक एक्वस, एक्वस मतलब पानी के अंदर सस्पेंड, इसके पार्टिकल पड़े रहते हैं, ऑफ हाइड्रेटेड aluminium oxide. पानी वाला जो, जिसके अंदर पानी के मॉलिक्यूल रहते हैं aluminium oxide के, वो होता है ये, with different amounts of basic aluminium carbonate and bicarbonate. इसके साथ में aluminium carbonate और बाइकार्बोनेट भी जुड़े रहेंगे, साथ में रहेंगे। Okay, this medication is used to treat symptoms of too much stomach acid. अगर पेट में बहुत ज्यादा एसिड हो जाए तो हम इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। पेट अपसेट हो जाए, पेट गड़बड़ गुड़गुड़ कर रहा है, हार्ट बर्न करने, जलन हो सीने में बहुत ज्यादा, एसिड एंड एसिड इनडाइजेशन, अपच हो जाए, अफरा हो जाए, ठीक है, उस केस में हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। Aluminium hydroxide is an antacid that works quickly, तुरंत काम करेगा, to lower the acid, acid को गिराने में तुरंत काम करता है ये in the stomach. Liquid antacid usually work faster better than tablet. Tablet से ज्यादा अच्छा काम कौन करता है? लिक्विड करता है। भाई लिक्विड क्या है, सीधा पियोगे सीधा पेट में जाएगा, काम करना शुरू करेगा। टैबलेट को अगर तुम खाओगे तो पहले पेट में जाएगी, डिजॉल्व होगी, फिर वो बाहर आएगी, फिर वो अपना काम करना स्टार्ट करेगी, ठीक है ना। This medication works only on existing acid, जो एसिड पेट में है उसके ऊपर काम करेगा, ठीक है ना। उसको कहो कि हमारा पेट लगातार एसिड निकाल रहा है, उसको निकलने को नहीं रोक सकता, जो एसिड निकल के बाहर आ गया उसको रोक लेगा। In the stomach it does not prevent acid production, acid के प्रोडक्शन को ये रोक नहीं सकता है। It may be used alone, या तो खाली हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, या with other medications that lower acid production, या हम इसको कुछ और मेडिसिन के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं जो एसिड के प्रोडक्शन को कम करते हैं। बात समझ में आ रही है? तो ये इसका कहीं ना कहीं इंट्रो वाला पार्ट है, कोशिश करो सारा याद हो जाए, सारा याद नहीं होता है तो थोड़ी सी छटनी कर लो अपने हिसाब से, मेन मेन पॉइंट्स और छोटा सा मेन पॉइंट निकाल लो जो तुमको जल्दी याद हो जाते हैं। चलो आगे चलते हैं। प्रिपरेशन की बात करें तो सीधा कह रहा है when hot solution of potash alum, ये रहा मेरा पोटैश एलम, ठीक है, इसको हम लोग के एलम भी बोल देते हैं, के मतलब potash alum, is added slowly to hot solution of sodium carbonate. Sodium carbonate में हम लोग इसे मिला रहे हैं at 70 degree centigrade, aluminium hydroxide is prepared. ये बन गया मेरा aluminium hydroxide. बाद बाकी चीजें जो बन रही है हमें उससे मतलब नहीं है। क्लियर हो गया simple preparation. Physical property, soluble in acid and alkali, it is a white coloured gel, ये एक सफेद कलर का जेल होता है। केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें, this gel is an amphoteric compound. Amphoteric मतलब ये हमारा एसिड से भी रिएक्ट कर सकता है और बेस से भी रिएक्ट कर जाएगा। It act as an acid in the presence of alkali, यानी कि अल्काली मतलब बेस, ठीक है ना, अल्काली मतलब बेस, बेस की मौजूदगी में ये एसिड की तरह बिहेव करता है। It act as an weak base in the presence of acid, ठीक है ना, एसिड की मौजूदगी में ये वीक बेस की तरह बिहेव कर रहा है। It convert into aluminium oxide on heating. अगर मैं इसको हीट कर दूं तो देखो क्या होगा, A L O H whole thrice, इसको मैं क्या कर दूं, हीट कर दूं तो क्या बोल रहा है, किसमें बदल जाएगा, aluminium oxide, A L two O three, ये बन गया aluminium oxide. It forms aluminium chloride when treated with hydrochloric acid. इसी को अगर मैं यहां पर क्या मिला दूं, HCl मिला दूं तो क्या बन जाएगा, ये aluminium chloride, A L C L three में बदल जाएगा। तो ये ठीक है, बेसिक बेसिक बातें हैं, याद कर सकते हो इसको। केमिकल प्रॉपर्टी में बहुत ज्यादा कुछ खास नहीं है। चलें आगे। Storage, it should be stored in well close container, well close container protecting from light, freezing should be avoided. मैंने कहा ना स्टोरेज में कुछ भी दो चार बातें याद कर लो, कुछ भी लिख दो, वो होती होती है, करनी पड़ती है वो। टू ट्रीट पेप्टिक अल्सर, अच्छा जो मैंने बता दिया स्टार्टिंग में, antacid क्या क्या करते हैं ना, अल्सर antacid है, तो antacid में क्या क्या होता है, पेट के अल्सर्स हो गए, गैस हो गई, एसिडिटी हो गई, वो सब बातें यहाँ पर लिख सकते हो। हाइपर एसिडिटी, गैस्ट्राइटिस, पेट में इन्फ्लेमेशन हो जाए उसमें भी काम करता है ये। फॉर्मुलेशन की बात करें तो ज्यादातर किस रूप में है ये, ओरल सस्पेंशन के रूप में है। कौन, जो अभी हम पढ़ रहे हैं, अल्टेरना जेल या एम्फोजेल के नाम से मार्केट में मौजूद है। तो क्लियर है, सेम तरीका सेम पैटर्न, चीजें याद करने के लिए बहुत सारी हैं, फिर कह रहा हूं पढ़ते रहना, बिल्कुल भी चूकना नहीं। सेकंड है हमारे पास magnesium hydroxide, है ना, magnesium hydroxide.
Magnesium hydroxide क्या कह रहा है? It is an inorganic compound. Obviously बात है भाई, हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, इनऑर्गेनिक फार्मास्यूटिकल पढ़ रहे हैं, तो इनऑर्गेनिक कंपाउंड देखो वहीं से एक वर्ड निकल आया। With a chemical formula this, अच्छा मैंने वहां पे लिख दिया, ये यहाँ पे भी लिखा हुआ है, चलो अच्छी बात। It occur in nature as mineral brucite, नाम है, नेचर में हमें जिस रूप में मिलता है हमने उसका नाम दे दिया brucite. It is white solid, देखो यहीं से फिजिकल प्रॉपर्टी का एक रूप पॉइंट मिल गया, व्हाइट सॉलिड है विद लो सॉल्युबिलिटी, सॉल्युबिलिटी काफी कम है पानी के अंदर, ठीक है, उसकी वैल्यू भी दे दी यहाँ पर ये। Magnesium hydroxide is a common component of antacid such of such as milk of magnesia. जैसे कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया नाम सुना होगा, जो कि हमारा बहुत ही कॉमन antacid है, उसके अंदर ये पक्के से मिलता है हमको। प्रिपरेशन की बात करें तो आओ देखते हैं कैसे कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं हम लोग इसको। तो बोल रहा है magnesium react with hot water to form magnesium hydroxide, ठीक है, magnesium react with hot water, ये वाटर एच टू ओ है, क्या दे देता है हमको, magnesium hydroxide, और साथ में क्या दे देगा, एच टू गैस दे देगा। ये बन गया मेरा magnesium hydroxide. तो सिंपल पानी और मैग्नीशियम को मिला दो, magnesium hydroxide मिल जाएगा। फिर क्या कह रहा है, magnesium carbonate को sodium hydroxide से मिला दो, this is carbonate hydroxide, क्या मिल गया, magnesium hydroxide मिल गया, ठीक है ना। Magnesium hydroxide is also produced when magnesium carbonate react with magnesium carbonate react with sodium hydroxide, ठीक है। द केमिकल इक्वेशन फॉर, ठीक है, the reaction between the aqueous solution of magnesium chloride, magnesium chloride <coughs> MgCl2 also gives magnesium hydroxide, ठीक है, इसको भी हम NaOH से मिला दें तो क्या मिल जाएगा, magnesium hydroxide मिल जाएगा। कह रहा है लार्ज स्केल प्रोडक्शन, इसमें काफी सारे प्रोडक्शन के तरीके थे तो सब लिख दिए मैंने, कोई भी दो या तीन अपने याद कर लेना। The large scale production of magnesium hydroxide involve the treatment of lime. Lime क्या होता है, calcium hydroxide with sea water. Lime और सी वाटर को मिला देंगे तो हमें ढेर सारा magnesium hydroxide प्रेसिपिटेट, उसके सॉलिड्स मिल जाते हैं। किस रूप में मिल जाएगा, सॉलिड के रूप में मिल जाएगा। क्लियर है? अच्छा, एक प्रिपरेशन और है, ये चौथी एंड ये पांचवी। एक तरीका और है, हम लोग क्या करेंगे, sodium hydroxide NaOH plus magnesium sulphate, magnesium sulphate को आपस में क्या करेंगे, सॉरी ये गलत हो गया है, मैग्नीशियम सल्फेट आपस में क्या करेंगे, इसे ट्रीट करवा देंगे। हमको क्या मिल जाएगा, स्मूथ क्रीमी प्रोडक्ट मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, स्मूथ क्रीमी प्रोडक्ट। इस क्रीमी प्रोडक्ट को हम पानी के साथ क्या करेंगे, डाइल्यूट कर लेंगे और ये क्या बन जाएगा, सस्पेंशन बन जाएगा। सस्पेंशन समझते हो ना, पानी के अंदर थोड़ी सी रेत डाल के हिला दो तो जो कण तैरते हुए मिलते हैं, ये जो मेरा सोल्यूशन तैयार होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, सस्पेंशन कहते हैं।
This suspension is poured into magnesium sulphate solution. इसको हम लोग कहां डाल देंगे? मैग्नीशियम सल्फेट सॉल्यूशन के अंदर डाल देंगे इस वाले को। प्रेसिपिटेट बन जाएंगे और उसको हम लोग सेटल, जैसी जैसी प्रेसिपिटेट बन जाएंगे, सॉलिड बन जाएंगे, छोड़ देंगे, धीरे धीरे सेटल हो जाएंगे, यानी कि नीचे को बैठ जाएंगे। The upper clear liquid is removed by decantation. अब देखो होगा क्या, डिकेंटेशन क्या होता है, सारा सॉलिड नीचे बैठ गया, ऊपर क्या है, पानी है। मैं इसको धीरे से तिरछा करूंगा और सारा पानी निकलता चला जाएगा और नीचे का सॉलिड बैठा हुआ है, है ना। कई बार क्या हो, गंदगी नीचे बैठ जाती है, ऊपर से पानी निकाल देते हैं हम लोग। इसी प्रोसेस को डिकेंटेशन कहा जाता है, कुछ और नहीं है। The residue is transferred, residue जो बचा हुआ है, पहले बता चुका हूं ये सारे वर्ड, जो बचा हुआ पार्ट है इसको ट्रांसफर करते हैं and then desired volume is obtain. Transfer करने के बाद उसके अंदर हम पानी डालेंगे जितना हमें वॉल्यूम चाहिए होता है, और हमारा क्या तैयार हो गया, क्या बना रहे थे हम लोग, भूल गए, magnesium hydroxide हमारा तैयार हो गया। क्लियर है? फिजिकल प्रॉपर्टी कैसा है ये, वाइट सॉलिड है, ऑर्डरलेस है, ठीक है, insoluble, very low soluble in water, ये दो तीन बातें तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं। मेल्टिंग पॉइंट लगभग 623 केल्विन का है। डेंसिटी दे दी यहां पर लो 2.3446 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो ये इसकी क्या होगी, फिजिकल प्रॉपर्टी होगी, सिंपल, यहां तो कोई समझाने के लिए था ही नहीं। केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें, बेसिक इन नेचर है बट उतना ज्यादा नहीं है, थोड़ा बहुत बेसिक है। This can be attributed to its low solubility in water, ठीक है ना, बिकॉज यहां से हम लोग क्या पता लगा सकते हैं कि लो सॉल्युबल क्यों है, क्योंकि काफी कम बेसिक है, ठीक है, इसीलिए पानी के अंदर सॉल्युबल कम है। पानी बहुत वीक बेस होता है, बेस बेस को अपने अंदर डिजॉल्व नहीं करता। Magnesium hydroxide decomposes at higher temperature to give magnesium oxide. तो देखो सिंपल सी बात है, इसको हम हीट करेंगे तो ये टूट जाता है किसमें, मैग्नीशियम ऑक्साइड में और वाटर में। तो ये इसकी क्या आ गई, केमिकल प्रॉपर्टीज आ गई। Storage, humidity should be avoided, नम, नम जगह नहीं होनी चाहिए, नमी से इसको दिक्कत है। Keep away from heating devices, ऐसा नहीं है कि पास में रखा है, गैस जला रहे हैं हम लोग, कोई हीट कर रहे हैं और उसी के पास में ले जाकर के हमने इसको रख दिया तो क्या करेगा, दिक्कत करना शुरू कर देगा। यूज की बात करें, a suspension of magnesium hydroxide widely used as antacid. लो मत लिखो पूरा, एक लाइन में खत्म कर दो। कैसे इस्तेमाल करते हैं antacid, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। क्या नाम है इसका, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, ठीक है ना। As an antacid magnesium hydroxide work by neutralising the hydrochloric acid present in the stomach. हमारे स्टमक में जो HCl मौजूद है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, उसको क्या कर रहा है, ये न्यूट्रल कर दे रहा है। It is used as laxative. Laxative मतलब जब टाइट पॉटी हो जाती है तो दवा खा के जो पॉटी हमारी लूज होती है उसको हम लग्जेटिव कहते हैं।
ठीक है ना। हमको जो टाइट लेटरिन है, कब्ज हो गई है, पॉटी करने में दिक्कत हो रही है, तो वो कराने में भी हेल्प करता है। Acidic waste water can be neutralise by adding magnesium, मतलब कि अगर, अ, क्या कहते हैं, कंपनियों से, फैक्ट्रियों से एसिडिक वाटर निकल रहा है तो भी हम इसके हेल्प से क्या करते हैं, उसे न्यूट्रलाइज करा के वाटर ट्रीटमेंट, सुना है ना, गंदे पानी को जो ट्रीट करते हैं उसको हम लोग क्या करते हैं, वाटर ट्रीटमेंट कहते हैं। उसको हम न्यूट्रलाइज करके फिर हम आगे पास करते हैं। In the cosmetic industry magnesium hydroxide is used as pH controlling agent. pH को कंट्रोल करने के एजेंट की तरह इस्तेमाल किया जाता है कहां पर, कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में। एक्चुअली देखा जाए तो हम लोग अभी फार्मेसी पढ़ रहे हैं तो हमारे लिए ये दो पॉइंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये दोनों हमारे लिए ओके ओके है, चलेगा ये। फार्मास्यूटिकल फॉर्मेशन, तो ये भी वही सस्पेंशन है भैया, च्यूएबल टैबलेट के रूप में पाए जाते हैं। मार्केट ब्रांड में मिल्क ऑफ मैग्नेशिया जाके मांगोगे तो खटाक से तुमको magnesium hydroxide थमा देगा वो, जाके मांग के देखना आपकी बार। क्लियर है? ओके, आगे आते हैं। नेक्स्ट स्लाइड है magaldrate. क्या होता है ये magaldrate, आओ देखें। Magaldrate is an aluminium containing, इसके अंदर क्या पाया जाता है, अल्यूमिनियम कंटेनिंग antacid है, है तो antacid which is used to treat heartburn, indigestion और स्टमक अपसेट। ये तो भाई सब में ही है, ठीक है ना। थोड़ा सा दिमाग लगा लोगे तो एक को कवर कर लोगे तो कई सारे पॉइंट्स हर किसी के लिए कॉमन हो जाते हैं। फिजिकल प्रॉपर्टी, लगभग सारे के सारे व्हाइट क्रिस्टलाइन पाउडर हैं। ये इनसॉल्युबल इन वाटर है, soluble in dilute mineral acid, HCl वगैरह जो है उनमें क्या होता है, ये सॉल्युबल हो जाएगा। स्टोरेज की बात करूं तो रूम टेम्परेचर पे स्टोर करना है। Should be store at clean and dry place, should be protected from light and heat. Light और हीट से इसे बचा के रखना है, कॉमन बातें हैं, इसमें कुछ भी नहीं है। It is use to treat gastric ulcer. Gastric ulcer को ट्रीट करने में इसका इस्तेमाल होता है। It neutralises the gastric acid. ठीक है, यूज जैसे मैंने बताया, एक बार देख लो, हम पढ़ के आ रहे हैं antacid, तो यूज तो हम सब में वही डालेंगे। फिर बता रहा हूं, इसको ऐसे पढ़ना, एग्जाम में कोई आएगा तो कोई एक आएगा, तो यूज वो चार पांच छह यूज अपने इकट्ठे कर लो, उस एक यूज को इसमें डाल के उसको थोड़ा लंबा बना सकते हो, परेशान नहीं होना। फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन, ओरल सस्पेंशन है। मार्केट ब्रांड रियोपान, मार्केट ब्रांड में रियोपान के नाम से है, ठीक है, और भी दो तीन ब्रांड लिख सकते हो। Sodium bicarbonate, नेक्स्ट आते हैं हम लोग, क्या है हमारे पास, sodium bicarbonate. Sodium bicarbonate is an antacid used to relieve heartburn and acid indigestion. देखो वही सारी बातें हैं। It may also be prescribe to make your blood और urine less acidic in certain condition. Blood को और यूरिन को कम एसिडिक बनाना पड़ता है, कुछ केसेस हो जाते हैं उनमें भी हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। Preparation prepared by Solvay method, क्या होता है इसमें, दो स्टेप की प्रोसेस है ये।
पहले स्टेप में हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड को ट्रीट कराएंगे sodium hydroxide से। कार्बन डाइऑक्साइड ट्रीट करा रहे हैं sodium hydroxide से और हमको मिल जा रहा है sodium carbonate. क्या मिल जाएगा? Sodium carbonate. क्लियर है? फिर इस sodium carbonate के अंदर से ढेर सारा CO2 निकालेंगे और हमको क्या मिल जाएगा? Sodium bicarbonate. देखो sodium carbonate, एक Na को हटाओ, एक H को जोड़ दो, क्या बन गया? Sodium bicarbonate. क्लियर है? क्या बन गया ये? Sodium bicarbonate. Physical property, white crystalline powder है, ऑर्डरलेस है, अल्कलीन इन टेस्ट है, स्पेरिंगली सॉल्युबल इन वाटर है, बच्चों वाली चीजें अब तो याद हो गई होंगी। ओके, केमिकल प्रॉपर्टी, एम्फोटेरिक है, एसिड और बेस दोनों की तरह बिहेव कर सकता है। React with acetic acid give sodium acetate. Acetic acid पता है ना क्या होता है? CH-3COOH, क्या दे देगा? Sodium acetate. Sodium acetate क्या होता है? CH-3COONA, ये बन गया sodium acetate. Sodium bicarbonate with bases produce carbonate. ठीक है, sodium carbonate with bases, base, base कौन कौन होंगे? KOH, NaOH, इनके साथ, जैसे कि एक छोटा सा एग्जांपल दे दूं, हम्म, हाँ, NaH, sodium bicarbonate with base, base कोई भी ले लो, NaOH, KOH, क्या दे रहा है? प्रोड्यूस कार्बोनेट, यानी कि Na2CO3, पूरा पूरा कार्बोनेट दे देगा, बाइकार्बोनेट खत्म हो जाएगा, कोई बात नहीं, ये इसकी केमिकल प्रॉपर्टी होगी। It react with carboxyl group, carboxyl मतलब जो कार्बोक्सिलिक एसिड वाला ग्रुप होता है, COOH, खोल के लिखूं अगर इसको मैं तो C डबल वन और OH। It react with carboxyl group of protein to give brisk effervescence. Carboxyl group से मिल जाएगा और क्या दे देगा ये? Brisk effervescence due to carbon dioxide formation. क्या निकालता है? CO2। This reaction is used to identify the presence of carboxylic group in protein. Protein के अंदर कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है, हम इस टेस्ट से कंफर्म कर लेते हैं। क्लियर है? इस टेस्ट से कंफर्म करते हैं। आगे आते हैं, should be stored in well close container protecting from light, simple सी बात। Used as an antacid, treat hyperkalaemia, acid की फॉर्म है। ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट, हाँ एक ड्रग होती है ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट जो कि डिप्रेशन में काम आती है, अगर उसकी ओवरडोज हो जाए उसमें भी हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। टॉपिकली शरीर के ऊपर के तौर पे हम इसे पेस्ट की तरह इस्तेमाल करते हैं, अगर कोई कीड़ा मकोड़ा काट ले तो हम लोग इसको ऊपर लगा लेते हैं। क्लियर है? किस रूप में पाई जाती हैं? टैबलेट के रूप में बनती हैं और इंजेक्शन के रूप में बनती है। मार्केट में किस रूप में अवेलेबल है? sodium bicarbonate, न्यूएट और सेलेमिन, सेलिमिन के नाम से मार्केट में क्या है ये अवेलेबल है। क्लियर है? चलते हैं आगे। Calcium carbonate, fifth one.
क्या हमारे पास ये calcium carbonate. क्या है calcium carbonate देख लें। Calcium carbonate is a dietary supplement, obviously बात है भाई हम खाते हैं, डाइटरी सप्लीमेंट है, खाएंगे तो है ही। Used when the amount of calcium taken in diet is not enough. हम लोग इसको कब इस्तेमाल करेंगे? जब हम खाना खा रहे हैं, not enough, when the amount of calcium taken, जो हम कैल्शियम ले रहे हैं इन द डाइट, डाइट में नॉट इनफ, पर्याप्त नहीं है। Calcium is needed by the body for healthy bones. Calcium क्यों चाहिए? Healthy bones, muscles, nervous system and heart. ये तो होगी नॉर्मल बात, इसकी अब तो हम बात ही नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं antacid की। तो हमारे पास यहां से स्टार्ट होती है बात। Calcium carbonate also is used as an antacid. वो सब भी काम में आता है, इस काम में भी आता है। हमारी हेडिंग है antacid, तो हम यहां से लाइन जोड़ सकते हैं या इस लाइन को पहले लिख सकते हैं। To relieve heartburn, acid indigestion and upset stomach. बात समझ में आ गई। प्रिपरेशन की बात करें तो कैल्शियम क्लोराइड के साथ रिएक्ट कराएंगे sodium carbonate को और हमको मिल जाएगा calcium carbonate और NaCl। ठीक है ना। कैल्शियम क्लोराइड लिख सकते हो, ये मेरे ख्याल से बच्चों वाली चीजें हैं, है ना, फॉर्मूले लिख सकते हो साथ में। Physical property, white crystalline powder. देखो व्हाइट क्रिस्टलाइन पाउडर यहाँ पे सब जगह ही है ऑलमोस्ट, इसीलिए मैंने यहाँ पर जैसे कि, अ, उसमें जो लास्ट लेक्चर था हमारे पास हीमाटिनिक्स, उसमें मैंने हर किसी के पाउडर दिखाए थे, यहाँ लगभग सब सफ़ेद ही हैं तो ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। सॉल्यूबल इन डाइल्यूट एसिड, ठीक है। केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें, solubility in water increase by presence of CO2। CO2 डालोगे तो इसकी सॉल्युबिलिटी पानी के अंदर बढ़ती चली जाएगी due to formation of soluble calcium bicarbonate. होता क्या है, CO2 डालते ही ये बाइकार्बोनेट में बदल जाता है। कौन? Calcium carbonate. और bicarbonate is more soluble in water. Clear. When heat, जब हीट करेंगे तो डिकम्पोज कर जाएगा calcium carbonate किसमें? Calcium carbonate, अच्छा सॉरी ये गड़बड़ हो गया, calcium carbonate ये आ जाएगा, कैल्शियम ऑक्साइड है, सॉरी ये दिस इज calcium ऑक्साइड, ठीक है, और CO2। Calcium carbonate plus HCl, HCl के साथ अगर इसे हम लगा दें तो हमको क्या मिल जाएगा? कैल्शियम क्लोराइड मिलेगा और कार्बोनेट मिल जाएंगे। और इस कार्बोनेट को फर्दर क्या होता है, ये ब्रेक कर जाएगा और क्या रिलीज करेगा अपने अंदर से? CO2 गैस को रिलीज करेगा। तो इस तरीके से दो केमिकल प्रॉपर्टी हो गई कि हीट करने पे भी CO2 गैस दे रहा है calcium carbonate को, ठीक है, एसिड के साथ मिलाते हैं तब भी एसिड HCl इसके साथ मिलाते हैं तब भी हमको क्या दे रहा है, ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस दे दे रहा है। ठीक है, स्टोरेज की बात करें, should be stored in well close container, ठीक है, कॉमन है, स्टोर करना है। यूज की बात करें, it is rapidly acting, नॉन सिस्टमेटिक antacid. कैसा है ये? नॉन सिस्टमेटिक antacid है। प्रेसिपिटेटेड calcium carbonate, जो सॉलिड के रूप में प्रेसिपिटेट के फॉर्म में calcium carbonate होगा, is also used in tooth powder. हमारे दांतों के पाउडर में भी ये इस्तेमाल हो जाता है। क्लियर है? फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन टैबलेट और चबाने वाली टैबलेट के रूप में आता है। मार्केट ब्रांड की बात करें तो Tums, Tums ultra, Tums smoothies, Tums के नाम से काफी सारे इसके ब्रांड मार्केट में मौजूद हैं। क्लियर है? नेक्स्ट लेक्चर होगा हमारा एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स के ऊपर। तो उम्मीद करता हूं inorganic pharmaceuticals या अब जो केमिस्ट्री हमारी स्टार्ट होगी उसको पढ़ने का तरीका समझ में आ गया होगा। 90% चीजें इसमें याद करने वाली हैं, लर्न करने वाली हैं, तो याद करते रहो, लर्न करते रहो। कोशिश करो याद करने के बाद एक बार उसको लिख करके प्रैक्टिस जरूर करो, अदरवाइज दिमाग से चीजें निकलना शुरू हो जाएंगी। क्लियर है? तो पढ़ोगे पक्का से और रिवाइज करोगे। All the best.